हेलो फ्रेंज आज मैं आपको 2020 की विसकर अवे ये जापनीज एनिमी मूवे एक्सप्लेंड करने वाला हूँ इस मूवे में एक लड़की एक लड़के से बहुत ही प्यार करती है पर उलड़का उसे भाव नहीं देता इसी वज़े से वो कैट में कनवर्ट हो जाती है ये magically कनवर्ट होई होती है तो इसका backlash भी उस पर आता है तो क्या कड़बड होती है इस मूवे में हम देखेंगे तो चले एक्स्प्लेंड करता हूँ इस मूवे के जो में क्यारिक्टर इसका नाम है मियो मियो एक festival में आई होई होती है उसकी मदर के साथ वो आई होई होती है उसकी जो मदर थी वो जब बहुत ही छोटी थी तब उसे छोड़कर चली गई थी पर अब वो जो बड़ी हो चुकी है तो वो वापस आ गई है मियो के फादर ने एक नहीं शादी कर लि थी उसकी step mother भी है तो उसकी mother अब उसे कह रहे होती है कि तुम्हेरी step mother का तुम कहो कि तुम्हें मेरे साथ रहना है तुम मेरे साथ आकर हो मियो उसे पुछती है कि तुम मुझे छोड़ कर क्यों चली गई थी उसकी मदर उसे कहती है कि तुम्हें समझ में ने आएगा मियो को अब अकेला रहना होता है तो फेस्टिवल में अपनी मदर को छोड़ कर वो अकेले चलने लग जाती है जब वो आगे जाती है तब उसे एक बड़ा सा कैट आदमी दिखता है यह जो आदमी होता है यह कैट मास्क सेल कर रहा होता है वो उसे पुछ रहा होता है कि आप तुम्हें ट्राय करना है इसके बाद हमें डारिकली मियो स्कूल में दिखाए गई है मियो अपने फ्रेंड से मिलती है और उसे फिर हिनो दे दिखता है यह वही लड़का होता है जिससे वो बहुत ही प्यार करती है फिर वो भाग भाग कर जाती है और उसे टकरा जाती है और खेती है हिनो दे संराइस यह उसकी एक ट्रेडिशन होती है जब भी वो हिनोदो को देखती है तब उसे जाकर टकरा जाती है और हिनोदे सनराइज बोलती है यानि कि उसकी दिन की शुरुवात अब हिनोदो को मिलने के बाद ही हुई है उसे यह करकर बहुत ही सही लगता है इनोदों का फ्रेंड भी उसे चिलाता है उसे रूखने के लिए बोल रहा होता है पर इनोदों कहता है कि मैं यह नहीं रुख सकता मैं वेट नहीं कर सकता यहां से जाने के लिए मियो बहुती रोमेंटिक होती है उसे अलग ही लगता है उसे लगता है कि वो wait नहीं कर सकता उसे मेरे साथ ही रहना है वो अपनी friend को बता रही होती है उसकी friend उसे समझाती है कि वो तुम्हें ignore करता है वो तुम्हें interested नहीं है पर मियो यह मानने के लिए ready नहीं होती वो उसे फिर एक किसा सुनाती वो क्या थी है, यह जब तुम फेस्टिवल में मेरे साथ नहीं आई थी, तब मैं हिनोदो से मिली थी, हिनोदो और मैं हमने night spend की थी, हिनोदो कह रहा था कि इस world में उसे कुछ भी अच्छा नहीं लगता, पर अगर यह world disappear हो गया, तो वो भी उसे अच्छा नहीं लगेगा, हि यह दोनों घर जाने लग जाते है, जब मियो घर पर आती है, तो उस घर के बाहर एक old lady होती है, वो मियो से पुछती है, क्या तुम्हें वासे से खाना के लाती है, यानि कि मियो की मदर ने उस old lady को पैसे देकर उसे यह पूछने के लिए बोला था, मियो की step mother यह देखती है और फिर मियो घर पर आ जाती है, मियो की step mother एक teacher होती है, वो बहुत ही अच्छी होती, compassionate होती है, वो उसे पूछती है क्या तुम्हें आइस्क्रीम विगरा चाहिए, मियो नहीं बोलती है, और फिर वो अपने room में चले जाती है, उसे और एक important काम होता है, वो फिर वो मास नि ले जाना होता है, वो potry करते है, और हिनोदो को भी potry करना बहुत ही अच्छा लगता है, हिनोदो की mother जोती होती है, उसे बोलती है, पहले homework complete करो, और फिर अपने granddad की आ जाना, हिनोदो कहता है, आज मैं जो homework नहीं है, और गर से बाहर निकल जाता है, अपनी जो cat होती है, तो अपने granddad को यह कहता है, उसके granddad कहता है, कि तुम बहुत talented हो, तुमें जादा कुछ worry करने की ज़रूरत नहीं है, हिनोदो को लगता है, कि यह hungry होगी, तो इसके लिए उसके लिए खाना बनाता है, मियो भी इसके लिए बहुत excited होती है, वो फिर उसे बहुत सारा खाना वो कहता है, कि मुझे fat cat पसना थी है, हिनोदो जो घर पर आता है, तो उसकी sister तारो को ढूंड रहे हो थी है, उसे लगता है, कि वो उसकी cat है, पर हिनोदो से कहता है, कि नहीं, यह हमारी cat नहीं है, यह मुझे festival मिल ली थी, यानि कि मियो जो उसके friend को कह रही थी, कि वो festival में हिनोदों के साथ थी, तो as a cat या as a taro, वो उसके साथ थी, मियो को आज बहुत ही अच्छा लगा होता है हिनोदों के साथ रहे कर जब रात होती है, तो अभी भी वो cat ही होती है, वहाँ फिर से वो cat आदमी प्रकट हो जाता है, उसे कहता है, कि ये cat बनना बहुत ही अच्छा है, वो उसे बोल रहा होता है कि अगर तुम permanently cat बनना चाती हो, तो तुम्हारा human face मुझे दे दो, ये जो human face होता है अगर कोई cat इसे पहन लेगी तो वो human बन सकती है, इसलोग उससे मांग रहा होता है, मियो इसके लिए उसका plan होता है, कि cat बनकर वो hero 2 को जान लेगी, और फिर as a human, उसकी girlfriend बन जाएगी इसलिए उसे मना करते थी है जब रात में मियो अपने parents के साथ dinner कर रहे होती है, तो वो बहुत ज़्यादा खा रहे होती है, उसके parents उसे पुछते है कि यह क्या कर रहे हो, तो वो कहती है कि hero 2 को fat cats पसन है उसके parents उसे पुछते हैं कि hero 2 कोन है, क्या यह तुमारा boyfriend है तो वो इस सब मना करकर अपने room में चली जाती है, नेक्स दिन जब hero 2 homework कर रहा होता है, तब as a cat as a taro, वो उसके पास आ जाती है hero 2 के पास आने पर उसे पता चलता है कि hero 2 कल अपना lunch खोती बनाने वाला है hero 2 तारो को बहुत ही like करता है वो कहता है, कि तुमारी smell sun की तरह है अब meo को hero 2 का lunch खाना होता है इसलिए वो कुछ plan बना रहे होती है तब उसे दो लड़के दिखते है कि जो हिनोदो के बारे में बोल रहे होते है वो कहरे होते है कि हिनोदो की crates जादा ही अच्छी हो गई है 100% कुछ न कुछ तो cheat कर रहा है इस पर meo बहुत ही cheat जाती है वो उपर होती है और नीचे वो jam मार देती है इस jam मारने के वज़े से वो जाड़ियों में गिर जाती है और थोड़ी से हर्ट भी हो जाती है वो उसे कहती है कि हिरो दो बहुत ही hard working है वो कोज चीट वे गरा नहीं कर रहा हिरो दो जब यह देखता है कि वो हर्ट हो चुक है तो उसके पास हो जाता है उसे कहता है तो यह medical help की ज़रूत है फिर वो उसे ले कर जाता है वो अर लंच में भी वो उसके साथ ही उसे बैठाता है हिरो दो ने potatoes लाए होते है जब मियो टेस्ट करती है तो उसे बहुत अच्छे लगते है मियो जब चोटी थी तो उसकी मदर उसके लिए ऐसे potatoes बनाती थी यह टेस्ट करकर वो बहुत ही खोश होती है और पूरे world को बताना चाहती है इसलिए वो चिलाने लग जाती है हिरो दो भी यह देखकर हसने लग जाता है वो फिर कहती है कि मैंने आज हिरो दो को हसना सिखाया है मियो जब घर पर आती है तो बहुत ही excited होती है वो फिर से हिरो दो के घर पर आ जाती है हिरो जब घर पर आता है तो उसकी मदर उसे बात करी होती है उसे कह रहे होती है कि तुम्हारे जो pottery है अब हमें sell करना पड़ेगा वो financially इतनी efficient नहीं होती पर हिरो दो को यह बहुत ही अच्छी लगती है उसका यह passion होता है उसे बोलना होता है कि उसे यही करना है पर यह वो बोलनी पाता वो मिर रात में अपने pottery में आकर बेट जाता है वो pot बनाने लग जाता है मियो भी उसके पास आकर बेटती है उसे सब कुछ अपना मन का हाल वो कहता है कि उसे यही करना है पुर्योग बता नहीं पारा वो फिर wonder करता है कि मियो अगर उसकी जगा पर होती तो क्या करती मियो आउटस्पोकन होती है उसे जो भी कहना होता है वो कह देती है जो भी करना होता है वो कर देती है उसे लगता है कि अगर मियो उसके जगा पर होती है तो वो क्या करती है वो वंडर करना होता है मियो का अब लगता है कि as a cat वो उसे help नहीं कर पा रही है पर मियो होकर वो उसे help कर सकते है उसे emotional support दे सकते है जब वो घर आ रहे होती है तब cat man फिर से happy रहो जाता है वो उसे फिर से पुछता है क्या तुमें cat बनना अच्छा लग रहा है क्या तुम permanently cat बनना चाहती हो फिर वो उसे ना कर देती है वो फिर भी उसे शोचने के लिए बोल देता है मियो जब घर पर आती है तो उसके parents उसके लिए चीनते दोते है जब उसके parents उसे देखते है तो वो अपने रूप में नहीं होती तो इसलिए वो डर चुके होते है पर मियो जब घर पर आती है तब उन्हें कहती है कि मैं रूप टॉप पर थी तो यह वरी करने कोई भी ज़रूरत नहीं है मियो फिट डिसाइड करती है कि वो हिरोदो को अपनी फीलिंस का एक लेटर लिखेगी लेटर वो लिखती है और नेक्स दिन क्लास रूम में आती है क्लास रूम में आने के बाद वो जो लड़के थे जो हमेशा हिरोदो को परिशान करते है मियो को भी परिशान करते है यह लेटर उसे चीन लेते है यह लेटर चीन का यह बहुत ही आउट लाउड यह पढ़कर सुनाते है इस लेटर में लिखा होता है हिरोदो सन्राइज उसके लिए बहुत स्पेशल है उसका दीन अच्छा जाता है और इससे ही एक्चुल में उसकी दीन की शुरुआत होती है उसे हिरोदो बहुत ही पसंद है और उसके बाद इसमें ये भी लिखा होता है कि हम दोनों बहुत ही सेमें हिरोदो जैसे अपनी फिलिंग्स नहीं बता पाता वैसे मियो भी अपनी फिलिंग्स नहीं बता पाती यो इस लिटर में लिखा होता है फ vaccinate लड़के हिरोदो से अपना सवाल पूछते है हिरोदो मियोख को रिजेक कर देता है वो कहता है कि मियोख बहुत ही पूशी है वो उसके साथ नहीं रह सकता वो उस पर चिट गया होता है वो बोलता है कि तुमने मेरे feelings का खयाल ने रखा और ये लेटर लिख दिया हिरो दो उसे hit करता है ये कहता है और फिर मियो रोने लग जाती है मियो रोते रोते बाहर निकल जाती है मियो दो अब बहुत ये upset होती है और अपने room में रो रही होती है तभी उसकी stepmother वहा आती है उसकी stepmother उसे चाय के लिए बुला रही होती है पर मियो उसके लिए मना करती है मियो की stepmother अब उसे upset देखकर उसे बात करती है वो कहती है कि तुम्हें हमेशा smile करते नहीं रहना है तुम्हें अगर sad लग रहा है तुम ये जता सकती हो तुम जब मेरे पास होती हो तो pretend करती हो पर तुम्हें pretend करने कोई भी ज़रूद नहीं मैं समझ सकती हो ये मेरे साथ होना तुम्हारे लिए hard है पर मियो अब उस पर चीड़ जाती है वो कहती है इसलिए मैं अपनी feelings को दवा देती हो और खुश रहने का try करती हो और तुम मुझे ये भी नहीं रहने दे रही हो फिर ये कहेकर वो अपना mask लेती है और balcony से कुच जाती है उसकी मदर उसे ढूंदी है उसे वो ढूंद नहीं पाती है वो अब cat बन चुकी है और hero दो के पास आ जाती है उसने अब decide किया होता है कि वो as a human उसे हब नहीं कर सकती है cat बन कर तो वो उसके पास रह सकती है hero दो के पास वो आती है तो hero दो फिर से उसे smell करता है फिर वो उसे याद आता है कि meo की और इस cat की दोनों की smell से हम है उसे फिर realize होता है कि वो meo से पैर करता है यह बात अभी मियो को पता नहीं है जब रात होती है तो hero दो के साति हो सोचाती है जब सुबह होती है तो cat man वहा जाता है वो से फिर से बुचता है क्या तुम अब ready हो और meo इस बार ready होती है वो अपना human mask वही उतार देती है फिर वो एक cat man हो सकेता है कि अब तुम हमेशा के लिए cat बन चुकी हो यह जो mask होता है इस mask से वो फिर से human बन सकती है पर यह mask वो लेकर जा रहा होता है meo घर से निकल गई थी और रात बर वो वापस ने आई तब उसके parents अब बहुत ही चीनतीत होते है वो उसे ढूणने के लिए उसके school में आते है hero 2 से भी मिलते है hero 2 से पुछते है कि वो तो तुमारी girlfriend थी तुम्हें उसके बारे में क्या पता है या नहीं hero 2 बोलता है कि मुझे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता meo की friend भी कहती है कि इनकी बीच में कोई भी relationship नहीं थी hero 2 को meo missing हो गई है इसके वज़े से बहुत भूरा लगता है तो अब वो उसे ढूणना चाहता है meo की friend उसे कहती है कि तुम ये मत करो अगर तु meo को सच मुझ में like करते हो तभी तुमें उसे ढूणने जाना चाहिए वरना फिर से उसका heart broke हो जाएगा ये वो नहीं चाहती फिर वो उसे एक story सुनाती है वो कहती है कि meo की mother जब उसे छोड़ कर चली गई थी तो वो heart broken थी मैं उसके साथ hangout नहीं करती थी क्योंकि मेरी friends मुझे restrict कर रही थी तभी meo ने मेरी friends के साथ जगड़ा कर लिया था वो मेरी friendship पाना चाहती थी और फिर वो खुद रोने लग गई थी वो वहाँ से भाग गई थी मैंने ही उसे रोका था वो बहुत ही fragile है हमें उसे समझ लेना चाहिए वो tough है ऐसा pretend करती है पर अपने मन में वो बहुत ही soft है और हमें इसे लोगों को बहुत ही खायाल करती है अब हिरोदों को बहुत ही बुरा रगता है जब meo के parents घर पर आते है तो meo की mother वहाँ आई हुई होती है वो उनसे बोल रही होती है कि यह तुम्हारी गलती है तो मैं उसे smartphone वगेरा देना चाहिए था यानि कि वो हमसे contact कर सकती थी मियो की step mother और मियो की mother इन तोनों में आफट fight हो चाती है मियो भी cat बन कर यह देख रही होती है पर वो इसे enjoy करती है और फिर वो वहाँ से चले जाती है मियो फिर देखती है कि उसकी friend उसे ढून रही है जब मियो हिरोदो की granddad के पास आती है क्योंकि हिरोदो वहाँ ही आएगा तब हिरोदो की granddad बोलते है कि वो मियो को ढून रहा है हिरोदो भी वापस आता है और अपने granddad को उसे cover करने के लिए बोलता है वो कहता है कि मदर को बता देना कि मैं यहा हूँ वहा हूँ उसे पता नमत चलने देना कि वो Mio को ढूण रहा है Mio को ढूणने के लिए जब वो जा रहा होता है तो Mio as a cat उस पर चल जाती है और वो भी उसके साथ ही चलती है hero दो ठक जाता है और बेट जाता है वो कहता है कि मुझे इसा उसे treat नहीं करना चाहिए था वो as a person वो बहुत ही गलत है इसा उसे लग रहा होता है पर Mio अब उसे कह रहे होती है कि वो ऐसा कुछ भी नहीं है वो बहुत ही सही है वो अबने friends का family का बहुत ही खयाल रखता है वो compassionate person है वो बहुत ही smart भी है और यह सब वो उसे कह नहीं पाती अब उसे hearing का भी problem आने लग जाता है वो अब cat में पूरी convert हो रही होती है तब human की आवाज उसे सुनाई नहीं दे रहे होती है वो decide कर लेती है कि अब उसे फिर से human बनना है next scene में हमें दिखाया गया है कि एक दू दिन अब गुजर चुके है मियो की जगा पर और एक लड़की आ जाती है और वो मियो की तरह pretend करती है मियो का इस face उस पर होता है इसका मतलब है अब मियो का human face किसी cat के पास है वो अब मियो बन कर उसके school में जा रही है उसकी life जी रही है मियो देखकर बहुती disturbed होती है मियो के friend ये notice करते है कि मियो बहुती अलग-अलग रग रही है ये जो नई मियो होती है एक class में बहुती पॉपिलर हो जाती है लोगो को हसाती है actual मियो ये देखकर बहुती गुस्ता हो जाती है जब रात होती है तो ये fake मियो फिर से अपने family के पास चले जाती है मुझे भी human बनने में इतना अब interest नहीं रहा ये जो होती है ये actual मियो टीचर के cat होती है मियो उस टीचर से बात नहीं करती तो उस टीचर को बहुती बुरा लगता है फिर इस cat ने decide क्या होता है कि अगर वो मियो के face में आ जाए मियो बन जाए तो उस टीचर को मियो का पैर दे सकती है पर अब वो टीचर बहुती दुखी होती है उसे उसकी cat फिर से वापस चाही होती है इसलिए ये अब मियो बनी हुई cat जो होती है वो मियो से कहती है इं मैं भी human बनना नहीं चाहती है मैं भी फिर से cat बनना चाहती हूँ पर उन्हें a problem होता है Mew जो होती है उसके life दो हिस्सों में बढ़ चुकी होती है एक ये cat के पास होता है और जो cat man था उसके पास उसके half life है फिर ये teacher की cat उसे guide करती है वो कहती है ये जो way है इस way से तुम जाओ ये एक red velvet की तरह एक way होता है हिल पर वो आ जाती है ये जो हिल होती है ये एक नए world का रस्ता होती है ये जो teacher की cat होती है उसे ये भी कहती है तुमारे पास बहुत ही कम समय है आज रात में cat का जो world होता है उस world में एक बड़ा सट्री होता है वहाँ वो ट्री फिर से जाग जाने वाला होता है और वो जाग गया तो हमेशा के लिए मियो cat ही बन जाएगी फिर मियो उस way को देखती है cat के world में वो पहुच जाती है नेक सीन में हम देखते है कि teacher की जो cat होती है उसे hero को call आता है यह दोनों festival में जाने वाले होते है जब वे घर से निकलती है तब teacher उसे मिलती है यह teacher बहुत ही sad होती है क्योंकि अब उसे अपनी cat नहीं मिल रही उसकी cat फिर as a meo उसे कहती है कि वो तुमसे बहुत ही प्यार कर दी थी तुमारी cat तुमारी लिए बहुत ही care करती है वो तुमारी company को बहुत ही पसंद करती है वो as a human उसे अब last बार बात करेगी क्योंकि वो फिर से cat बनने वाली है इसलिए वो यह सब उसे कहे कर चली जाती है जब यह teacher की cat hero के पास आती है तब hero को सब सच्चा ही वो बता देती है hero 2 को भी इस पर बिली होता है क्योंकि उस cat का और Mio का दोनों का smell सेम था तो उसे cat के world में लेकर आती है Mio भी वहा होती है और Mio उस cat आदमी को ढूंड रहे होती है वो वहाँ सब लोगों से पूछ रहे होती है कि वो cat man कहा है पर किसी को भी पता नहीं होता फिर एक cat उसे ढूंड ले थी है उसे बोलती है क्या तुम human हो फिर वो उसे बार में लेकर आती है यह जो बार होता है इसमें पहले सब human थे और फिर वो cat बन चुके है इन सब को अब बहुते regret हो रहे होती है कि वो cat बन गए है वो अपनी responsibility से भाग रहे थे इसे वज़े से वो cat बने थे वो उसे समझाते है वो मेंगो को कहते है कि तुम्हारे पास अभी बहुत life है तुम सब कुछ ठिक कर सकती हो मेंगो भी अब चाहती है कि वो human बन सके तो ये उन्हें कहती है वो भी अब उसे फिर से human बनने के लिए help करना चाहते है टीचर की cat और hero 2 उस पेड़ के पास आ जाते है वहाँ आने के बाद cat man वहाँ आता है वो एक mask लेता है और hero 2 के उपर चाड़ा देता है इस hero 2 के हाथ cat जैसे बन जाते है वो वहाँ hero 2 और teacher की cat को दोनों को burn करकर वहाँ से चला जाता है मेंगो को पता चलता है hero 2 उसे ढूनने के लिए आया है ये सुनकर वो बहुत excited होती है और उसे बचाने के लिए आजाती है जहाँ पर hero 2 बन होता है वहाँ से उसे वो बचाती है और बाहर निकाल लेती है तब ही cat man वहाता है और meo को पकड़ लेता है उसे लेकर वो जा रहा होता है पर meo sleep हो जाती है meo hero 2 के पास जाती है hero 2 भी उसे देखता है और बड़े से एक रोफ़े से वो खूँज जाता है उसके पास वो आ जाता है वो उसे कहता है कि हमेशा से तुम मुझे help कर रही थी वो उसके लिए thankful होता है वो उससे अब प्यार करने लग गया है तो ये भी उसे ज़ता देता है cat man फिर इन दोनों को पकड़ लेता है ये उन्हें उस tree के पास लेकर आता है ये tree अब जागने वाली होती है और ये दोनों हमेशा के लिए convert हो जाने वाले होती है ये उससे बोलते है कि please ऐसा मत करो हम दोनों को फिर से human होने दो ये फिर इस cat man से जगड़ लेती है मियो अब try करती है कि फिर से वो human बन पाए उसके पास mask भी आ जाता है वो जब try करती है तो वो बन नहीं पाती उसके मन में अभी भी doubt होता है कि वो अगर human बन पाए तो फिर से वो अपने relationship को सही नहीं कर पाएगी हिरो तो उस cat man से जगड़ा करता है वो जो cat man होता है अब मियो से उसकी soul निकाल रहा होता है उसकी human soul वो निकाल रहा होता है तभी उससे वो छीन लेता है एक crystal के रूप में बन जाती है अब यह जो cat man होता है उन पर भारी बढ़ रहा होता है पर मियो ने जो नए friends बनाए थे जो पहले human थे और cats बन चुकी है वो इन्हें help करने के लिए आ जाते है वो cat man को जगड़ लेते है और उसे हरा देते है अब hero दो मियो से कहता है यह मैं तुमसे प्यार करता हो मुझे तुम कैसी हो यह जान लेना है उसे अपने दिल का इजहार करता है उसके बाद मियो को अब यकिन हो जाता है कि उसे human बनना है और अपने relationship को वो अच्छा कर सकती है यह सब लोग फिर से human world में आ जाते है वो अपने mask ट्राइ करते है फिर से वो अपने रूप में आ जाते है मियो फिर से human बन चुकी है जो teacher यह cat थी वो फिर से cat बन चुकी है मियो और hero 2 एक दूसरे कहाट पकड़ते है और यही है movie खतम हो जाती है movie के end में credit जब रोल होते है तो मैं दिखता है कि teacher को उसकी cat मिल गई है वो happy है hero 2 और meo भी एक दूसरे के pair में है और वो भी happy है hero 2 के लिए उसकी जो friend थी जो हमेशा उसका carry करती थी वो भी उसके लिए बहुत ही खुश है यह सब एक happy note पर यह movie end हो जाती है बहुत ही अच्छी एक new theme इस movie में हमें introduce हुई है बहुत ही सही movie है अगर आपको वक्त मिले तो ज़रूर इससे देखना अगर आपको एक movie अच्छी लगी होगी तो please इस video को like कर दीजे मैं इसे movies लेकर आता रहता हूँ तो इसलिए आप इस channel को subscribe कर दीजे bell notification icon भी दबा दीजेगा यानि कि आपको सब movies आती रहे हम फिर से मिलेंगे एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये